Hi guys, welcome back. I am Doctor Manish from be your own doctor. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिस्निया के बारे में। डिस्निया का मतलब होता है कि जब किसी व्यक्ति विशेष को सांस में परेशानी महसूस होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उस स्थिति को डिस्निया कहा जाता है। अगर हम गूगल ट्रांसलेटर पर जाकर के डिस्निया का मतलब देखते हैं तो इसको बोलते हैं श्वास कष्ट, मतलब सांस लेने में दिक्कत। इसमें व्यक्ति को हो सकता है कि सांस खींचने खींच के लेना पड़े, या उसको लगता हो कि सांस लेने में उसको ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है। किसी भी प्रकार की दिक्कत जब वो सांस में महसूस करता है तो उस स्थिति को डिस्निया बोलते हैं। अब देखिए, जैसे कि कोविड वगैरह चल रहा है, तो कोविड में जो है बहुत सारे लोग ऐसे सांस में दिक्कत महसूस कर रहे हैं, तो उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं कि केवल कुछ कुछ लोग तो ऐसे हैं उनको कोरोना का कोई सिम्टम जैसे कि बुखार, खांसी, गले में दर्द, शरीर में दर्द, कोई लक्षण नहीं है और उनको सांस में परेशानी महसूस हो, हो रही है। तो ऐसा हो सकता है कि उनको जो है किसी प्रकार से घबराहट या फिर स्ट्रेस वगैरह के कारण ऐसा महसूस हो रहा हो। लेकिन कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं कि डिस्निया के लिए बुक क्या कहती है कि क्या ऐसे कारण हो सकते हैं जिसके कारण किसी व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। क्या कोरोना ही हो सकता है या कुछ और भी हो सकता है। तो ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, हम बुक में आगे देखते हैं। तो सबसे पहले तो बात करेंगे कि एसेंशियल इंक्वायरीज़ क्या होती हैं, कि यानी कि डॉक्टर के पास जब कोई पेशेंट आता है तो डॉक्टर को कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे इंक्वायरी करनी चाहिए। जैसे व्यक्ति जो है सांस में दिक्कत के साथ आ रहा है, उससे पूछना चाहिए कि क्या आपको कोई बुखार, फीवर है या खांसी है या आपको कोई छाती में दर्द तो नहीं है। इसके साथ साथ रोगी के जो वाइटल साइंस होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वाइटल साइंस के बारे में हम पहले भी कई वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि किसी भी व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर चेक किया जाता है, उसकी हार्ट रेट चेक की जाती है, उसका टेम्परेचर चेक किया जाता है, उसका रेस्पिरेशन रेट चेक किया जाता है, उसके खून में कितना ऑक्सीजन का सेचुरेशन है, ये सब वाइटल्स जो होते हैं उनके अंदर आता है। तो इसमें लिखा भी है कि पल्स ऑक्सीमेट्री, पल्स ऑक्सीमेट्री क्या होती है कि जो पल्स ऑक्सीमीटर एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट होता है, उसके द्वारा रोगी के खून के अंदर ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है वह चेक किया जाता है। तो पल्स ऑक्सीमीटर मीट्री की जाती है डॉक्टर के द्वारा। साथ साथ कार्डियक और चेस्ट एग्जामिनेशन, कार्डियक एग्जामिनेशन मतलब हार्ट की एग्जामिनेशन की जाती है। कैसे? अपने स्टेथोस्कोप से डॉक्टर अपने जो, जो है अपने ज्ञान के आधार पर करेगा और साथ साथ दूसरे कुछ टेस्ट करके देख सकता है, जैसे कि ईसीजी और या फिर टू डी इकोकार्डियोग्राफी जो कि हार्ट की जांच होती है। इसके साथ साथ चेस्ट की एग्जामिनेशन, चेस्ट की एग्जामिनेशन के लिए डॉक्टर जो है एक्सरे कर सकते हैं छाती का, या फिर जो है छाती का सीटी स्कैन कर सकते हैं। तो आगे लिख भी दिया इन्होंने चेस्ट रेडियोग्राफ, मतलब छाती छाती का जो एक्सरे होता है वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जांच है। साथ साथ A B G arterial blood gas यानी कि ब्लड का सैंपल लिया जाता है। अब बात करते हैं कि डिज्निया जो है उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो डिज्निया के बारे में एक लाइन बहुत ही सुंदर सी यहाँ पर दी गई है। ब्रीदिंग, सांस लेने में उसको जो परेशानी महसूस हो रही है उसको व्यक्ति, हर एक व्यक्ति अलग अलग तरीके से महसूस कर सकता है, परंतु कोई भी व्यक्ति सांस लेने में किसी भी प्रकार की कठिनाई को यदि महसूस करता है तो उस स्थिति को डिज्निया कहा जाता है। पुरानी बीमारी होती है बहुत सारे लोगों को, जैसे पुराना अस्थमा है किसी को, या फिर अस्थमा का कोई अटैक पहली बार हुआ है तो उसी व्यक्ति को सांस में दिक्कत महसूस होगी। सीओपीडी, जिसमें लोग जो है ज़्यादा धूम्रपान करते हैं, हुक्का बीड़ी ज़्यादा पीते हैं, तो उसकी वजह से सीओपीडी हो जाती है, फेफड़ों की एक बीमारी हो जाती है। इस बीमारी में रोगी को सांस लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है।
जब रोगी की जो मांसपेशियां होती हैं सांस लेने वाली, जब उनकी कोई समस्या आ जाती है, कोई बीमारी आ जाती है, तब व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। इसके साथ साथ कुछ और बीमारियां जैसे कि हाइपोक्सिया, यदि किसी कारण से शरीर के अंदर ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाए, उस स्थिति में सांस लेना की जो है परेशानी बन जाएगी व्यक्ति को, या फिर एसिडोसिस किसी कारण से हो जाए। अब एसिडोसिस जो है, जो लोग जिनको शुगर वगैरह ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा बन जाती है और वो डीके की स्थिति में चले जाते हैं। मैंने कई वीडियो बना रखी है डीके के ऊपर, उनको आप देख सकते हैं। जब ऐसी स्थिति में व्यक्ति पहुँच जाता है तब जो है उसको एसिडोसिस की स्थिति में पहुंच सकता है वो व्यक्ति, या कोई और कारण भी हो सकता है। इसके साथ साथ फेफड़ों की एक और बीमारी होती है पल्मोनरी हाइपरटेंशन। पल्मोनरी हाइपरटेंशन जब होती है तो कहीं ना कहीं हार्ट भी उसमें शामिल होता है। इसके इसके साथ साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर एक और दिया गया है कि साइकोजेनिक कंडीशन। साइकोजेनिक कंडीशन क्या होती है कि कोई भी मन के कारण, कोई भी चिंता, घबराहट, स्ट्रेस, है ना, किसी भी प्रकार का तनाव, कोई भी कारण हो सकता है। साइकोजेनिक मतलब जब ब्रेन की तरफ से समस्या आती है, मतलब फेफड़ों के अंदर, हार्ट के अंदर कोई परेशानी नहीं है, लेकिन व्यक्ति किसी तनाव के कारण, घबराहट के कारण जो है उसको सांस में खिंचावट हो सकती है, डिज्निया की स्थिति आ सकती है। कुछ और चीज़ें जो हैं, जब किसी व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होती है तो कुछ और चीज़ें जो होती हैं वो बहुत मायने रखती हैं उस टाइम पे कि भाई रेट ऑफ ऑनसेट, कि वो जो सांस लेने में दिक्कत है वो अचानक से आई है या वो पहले से ही चल रही है थोड़ी थोड़ी सी। तो क्या पहले भी व्यक्ति को सांस लेने में ऐसी दिक्कत हुई है? क्या व्यक्ति को कोई ऐसी मेडिसिन ली है उसने हाल फिलहाल में कोई ले रहा है या फिर लेने के बाद में उसको सांस में दिक्कत हुई है? क्या उसको कोई, जिसको सांस में दिक्कत हुई है, क्या उसको पहले से ही कोई और कोमोर्बिडिटीज़ यानी कि कोई और पुरानी बीमारियां हैं जैसे कि शुगर, बीपी, कोई हार्ट की पुरानी बीमारी, क्या ऐसी पुरानी बीमारी चल रही थी पहले से? साइकोलॉजिकल प्रोफाइल मतलब व्यक्ति का मानसिक स्तर कैसा है भाई, वो घबरा तो नहीं जाता जल्दी से छोटी सी चीज़ पे। कुछ लोग बड़े कोमल हृदय वाले होते हैं तो वो जल्दी से घबरा जाते हैं किसी भी चीज़ को देख करके। तो वो आजकल कोरोना में भी देखने को बहुत मिल रहा है भाई, बहुत सारे लोग जो हैं वो जल्दी से घबरा जाते हैं बेचारे कोरोना का नाम सुन करके। अब सिम्टम, लक्षण क्या होंगे कि रैपिड ऑनसेट, जब व्यक्ति को अचानक से एकदम जो है सांस में परेशानी होती है, और सीवियर, सीवियर मतलब होता है बहुत ज़्यादा उसको जो है सांस में परेशानी आ रही है, तो उस स्थिति में डॉक्टर सबसे पहले कहाँ ध्यान देते हैं कि कभी-कभी न्यूमोथोरेक्स हो जाता है। न्यूमोथोरेक्स क्या होता है कि फेफड़ों के अंदर से हवा का रिसाव हो जाता है, ठीक है जी, फेफड़ों के अंदर से हवा का रिसाव होकर के छाती के अंदर ही हवा जमा हो जाती है और फेफड़ा सिकुड़ जाता है, न्यूमोथोरेक्स उस स्थिति को बोलते हैं। पल्मोनरी एम्बोलिज्म, पल्मोनरी एम्बोलिज्म के बारे में पहले भी कई वीडियो में आपने सुना होगा। अब मैं आज आपको बता देता हूँ कि जब शरीर के अंदर किसी भी कारण से कोई खून का थक्का बन जाता है और वो खून का थक्का ब्लड के साथ बहता हुआ यदि जाकर के फेफड़ों की जो नसें होती हैं, जो आर्टरी या वेन होती हैं, उनके अंदर जब जाकर के फंस जाता है तो व्यक्ति को सांस लेने में जब बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, उस बीमारी को जो है पल्मोनरी एम्बोलिज्म कहा जाता है और ये जानलेवा होती है, ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा खतरा हो जाता है व्यक्ति को। Increase left ventricular and diastolic pressure, ये एक हार्ट की स्थिति है, इसमें हार्ट पे जो है असर आ जाता है, तो हार्ट भी जो है सांस आ, मतलब की जो परेशानी होती है उसमें हार्ट भी शामिल हो सकता है। हार्ट फेलियर वगैरह की स्थिति में भी रोगी को सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। इसके साथ साथ जो है इन्होंने कहा है कि पल्मोनरी एम्बोलिज्म के बारे में थोड़ा सा और इन्होंने डिटेल में बताया है कि ये जो है किन लोगों को हमें होने की संभावनाएँ ज़्यादा रहती है। यदि किसी व्यक्ति की हाल फिलहाल में कोई सर्जरी हुई है और वो सर्जरी के बाद में एक ही जगह पर लेटा रहा है, ज़्यादा हिला डुला पैर वैर नहीं चलाए हैं उस व्यक्ति ने, और एक ही जगह पर उसको यदि लेटना पड़ा लंबे समय तक, तो उस व्यक्ति को डीवी को जो है पल्मोनरी एम्बोलिज्म बन सकता है। इसके साथ साथ डीवीटी जिन लोगों को है, डीवीटी डीप वेन थ्रोम्बोसिस, अब ये पैर की जो नसें होती हैं उनके अंदर खून के थक्के जम जाते हैं, डीवीटी। तो जिन लोगों को डीवीटी है पहले से ही पता है, और डीवीटी के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, आप चेक कर सकते हैं। तो डीवीटी जिन लोगों को है वहाँ पर जो क्लोट बना है वह भी टूट करके ऊपर फेफड़ों के पास जाकर के फंस सकता है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म की स्थिति पैदा कर सकता है। कुछ और स्थितियाँ जैसे कि कैंसर जिन लोगों को है उन लोगों को पल्मोनरी एम्बोलिज्म होने का खतरा ज़्यादा रहता है। ओबेसिटी वालों को, मोटापे वाले लोगों को, या फिर जिसको पैर में नीचे पैरों में चोट लगी हो, जैसे कुछ लोग, कुछ बच्चे जो हैं वो क्रिकेट वगैरह खेलते रहते हैं या हॉकी वगैरह, तो उनको पैरों में यदि चोट लग जाती है किसी भी कारण से बच्चों को खेलते समय या किसी को भी, तो जो पैरों में चोट लग जाती है उसके कारण भी पल्मोनरी एम्बोलिज्म बन सकता है। Silent myocardial infarction, myocardial infarction जो होता है बेसिकली हार्ट अटैक के लिए एक डॉक्टरी शब्द दे दिया गया है। तो साइलेंट होता है मतलब इसमें रोगी को पता ही नहीं चलता कि उसको हार्ट अटैक आया है। तो ये जो स्थिति होती है इसमें भी ऐसा हो सकता है, सांस में दिक्कत महसूस हो सकती है। और ये साइलेंट हार्ट अटैक किन लोगों को ज़्यादा होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डायबिटिक पर्सन, जिन लोगों को शुगर होती है उन लोगों को साइलेंट हार्ट अटैक होने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है। वुमेन, महिलाओं को भी जो है साइलेंट हार्ट अटैक होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा रहता है। और जिन लोगों को हार्ट फेलियर वगैरह होता है उन लोगों में भी डिस्निया की स्थिति आ सकती है। कह रहे हैं कि चेस्ट पेन, कुछ लोगों को छाती में दर्द भी महसूस हो सकता है सांस की दिक्कत के साथ साथ। तो कुछ लोगों को पेरिकार्डाइटिस, जो हार्ट की जो मसल्स मांसपेशियां होती हैं उन पर किसी कारण से सूजन आ जाती है, तो वो स्थिति हो सकती है, उसकी वजह से भी दर्द हो सकता है। न्यूमोथोरैक्स, फेफड़ों में से जब हवा का रिसाव हो जाता है तो उसमें भी रोगी को जो है छाती में दर्द होता है। देखिए कितने सारे कारण यहाँ पर बता दिए गए हैं। कुछ और भी कारण बताए हैं जैसे कि पैनिक डिसऑर्डर, कुछ लोगों को जो है, कुछ लोग एकदम से अचानक से घबरा जाते हैं, उस स्थिति में भी उनको सांस में परेशानी की स्थिति जो है महसूस होगी, उनको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, डिस्निया हो सकता है। केवल और केवल कोरोना में ही नहीं, इतने सारे कारण हो सकते हैं सांस में दिक्कत के। आज वो सारे के सारे हमने आपसे डिस्कस किए हैं। यदि किसी व्यक्ति को खांसी हो, कफ हो, फीवर हो और जो है उसको सांस में दिक्कत हो, तो ये इन्फेक्शन को बताता है कि छाती के अंदर जो है इन्फेक्शन हो गया। वो इन्फेक्शन बैक्टीरिया के कारण भी हो सकता है, वो वायरस के कारण भी हो सकता है, उसको फिर डॉक्टर अलग तरीके से देख करके बताएगा। कुछ लोगों को जो होता है खून की कमी होती है शरीर के अंदर, उस स्थिति में भी उसको सांस में दिक्कत महसूस हो सकती है। थोड़ी सी दूर चलेगा व्यक्ति, उसको सांस फूल जाएगा तुरंत से, ठीक है जी। तो ये कारण हो सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।